हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल पे। फ्रेंड फ्रेंड आज हम ये Muffler बनाएंगे जो कि बनाने में बहुत ही आसान है। इस डिज़ाइन में हम Muffler बनाएंगे, इसको हम स्कार्फ भी बोलते हैं। तो इसकी टोटल लंबाई मैंने पचहत्तर इंच ली है। आप आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जो इसकी चौड़ाई ली है वो मैंने मैंने छः इंच ली है। तो अगर आपने इसकी चौड़ाई ज़्यादा रखनी है तो आप
पाँच के मल्टीपल में चेन लेकर इसकी चौड़ाई को आप बढ़ा सकते हैं।
तो ये बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ही सुंदर लगता है। तो हम बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, मैंने ये फूल ली है, 3.25 mm का मैंने हुक लिया है। तो बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम स्लिप नॉट लगाएंगे, उसके बाद 45 चेन लगाएंगे। फ्रेंड्स, मैंने 45 चेन लगा ली हैं, दो चेन एक्स्ट्रा लगाएंगे। अब हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः चेन छोड़कर सातवीं चेन में हम डबल क्रोशिया करेंगे, फिर तीन चेन लगाएंगे, फिर वहीं पे जहाँ पे हमने डबल क्रोशिया किया है वहीं पे हम डबल क्रोशिया कर देंगे, फिर एक चेन लगाएंगे, फिर एक, दो, तीन, चार, ये चार चेन हम छोड़ देंगे। एक, दो, तीन, चार, ये चार चार चेन छोड़ के हम पांचवी चेन में हम डबल क्रोशिया करेंगे, फिर तीन चेन लगाएंगे, फिर वहीं पे हम डबल क्रोशिया कर देंगे। ये देखिए इस टाइप से। फिर एक चेन एक चेन लगाएंगे, फिर फिर चार चेन छोड़ेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांचवी चेन में हम डबल क्रोशिया करेंगे, फिर तीन चेन लगाएंगे, फिर उसी में डाल देंगे हम डबल क्रोशिया। ये देखिए डबल इस टाइप से आएगा ये हमारा। इस तरह से ये सारा करते हैं हम यहाँ तक आएंगे। लास्ट में पहुँच गया है, एक चेन लगाएंगे। अब एक, दो, तीन, चार, पाँच में हम डबल क्रोशिया कर देंगे। तो इस टाइप से बनेगा ये हमारा। तीन चेन लगाएंगे, उल्टा देंगे। अब हम क्या करेंगे, अब ये जो वी शेप बना हुआ है इसमें हम डबल क्रोशिया करेंगे, पांच बार डबल क्रोशिया करेंगे। एक, दो, दो, तीन, चार, पाँच, इस टाइप से आएगा। फिर अब कोई चेन नहीं लगानी। फिर नेक्स्ट जो ये वी शेप बना हुआ है इसमें हम पांच बार डबल क्रोशिया करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर कोई चेन नहीं लगानी। फिर लूप लेंगे। नेक्स्ट जो ये वी शेप बना हुआ है इसमें हमने पांच बार डबल क्रोशिया करना है। एक, दो, तीन, चार, ये पाँच, इस टाइप से आएगा। इस टाइप से ये सारा करते हम यहाँ तक आएंगे। फ्रेंड ये इस तरह से आएगा हमारा। अब लास्ट में क्या करना है, हमने लूप लेंगे। यहाँ पे लास्ट में हम जो चेन है, लास्ट चेन में हम डबल क्रोशिया कर देंगे इस टाइप से। फिर तीन चेन लगाएंगे, उल्टा लेंगे। फिर अब हमने लूप लेना है। लूप लेके ये पांच हमने डबल क्रोशिया किए थे, ये पांच डबल क्रोशिया किए थे, एक दो, दो डबल क्रोशिया छोड़ देंगे। थर्ड डबल क्रोशिया के ऊपर हम डबल क्रोशिया करेंगे। फिर तीन चेन लगाएंगे, फिर लूप लेंगे, फिर वहीं पे हम डबल क्रोशिया कर देंगे। ये देखिए, फिर एक चेन लगाएंगे। अब ये दो डबल क्रोशिया इसको छोड़ देंगे, नेक्स्ट पे आएंगे। नेक्स्ट वाले पे हमने पांच डबल क्रोशिया किए हैं, दो डबल क्रोशिया इधर से छोड़ेंगे, दो डबल क्रोशिया इधर से छोड़ेंगे, बीच वाले में जो थर्ड डबल क्रोशिया है उसके ऊपर हम डबल क्रोशिया करेंगे। फिर तीन चेन लगाएंगे, फिर वहीं पे डालेंगे हम डबल क्रोशिया, फिर चेन लगाएंगे। फिर ये पांच डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया इधर से छोड़ेंगे, दो डबल क्रोशिया इधर से छोड़ेंगे, तो बीच वाले में हम डबल क्रोशिया करेंगे। फिर तीन चेन लगाएंगे, फिर वहीं पे डालेंगे हम डबल क्रोशिया। ये देखिए इस टाइप से आएगा ये हमारा। तो इस तरह से ये सारा करते हम यहाँ तक आएंगे। तो फ्रेंड्स अब हम लास्ट में पहुँच गए हैं। फिर अब हम एक चेन लगाएंगे। अब ये जो हमने तीन चेन लगाई थी, तो लास्ट चेन पे हम डबल क्रोशिया कर देंगे। ये देखिए इस टाइप से आएगा ये हमारा।
अब हम फिर तीन चेन लगाएंगे, उल्टा लेंगे, फिर वी शेप बना हुआ है, यहाँ पे हम डालेंगे पांच बार डबल क्रोशिया, पांच बार डबल क्रोशिया हो गया। फिर कोई चेन नहीं लगाएंगे, लूप लेंगे, फिर नेक्स्ट में डालेंगे हम पांच बार डबल क्रोशिया, फिर कोई चेन नहीं लगाएंगे, लूप लेंगे, फिर नेक्स्ट में डालेंगे जो वी शेप बना हुआ है यहाँ पे पांच बार डबल क्रोशिया, ये देखिए इस टाइप से आएगा, इस टाइप से आएगा। तो इस टाइप से ये सारा करते हुए हम यहाँ तक आएंगे। देखिए फ्रेंड इस तरह से आएगा ये। अब हम बिना चेन लगाए, ये तीन चेन लगाई थी हमने, लास्ट चेन में हम डबल क्रोशिया कर देंगे, तो ये इस टाइप से बनेगा डिज़ाइन। फिर तीन चेन लगाएंगे, उल्टा देंगे। ये हमारे पांच डबल क्रोशिया हैं, ये हमारे पांच डबल क्रोशिया हैं, तो दो डबल क्रोशिया यहाँ से छोड़ेंगे, दो डबल क्रोशिया यहाँ से छोड़ेंगे, तीसरे डबल क्रोशिया पे, बीच वाले डबल क्रोशिया पे हम डबल, डबल क्रोशिया कर देंगे, फिर तीन चेन लगाएंगे, फिर वहीं पे हम डबल क्रोशिया कर देंगे, फिर एक चेन लगाएंगे, फिर लूप लेंगे, दो डबल क्रोशिया यहाँ से छोड़ेंगे, दो डबल क्रोशिया यहाँ से छोड़ेंगे, तो यहाँ पे हम डालेंगे डबल क्रोशिया, एक तीन चेन, फिर वहीं पे डाल देंगे हम डबल क्रोशिया इस टाइप से। तो फ्रेंड इस टाइप से ये हमारा डिज़ाइन चलेगा। उसके बाद फिर
रो हम पांच बार डबल क्रोशिया की करेंगे, फिर उसके बाद हम ये रो बनाएंगे, फिर उसके बाद फिर हम पांच डबल क्रोशिया की रो करेंगे। इस तरह से ये डिज़ाइन चलेगा।
तो फ्रेंड इस तरह से ये हमारा, ये देखिए स्टार्टिंग से इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन चलेगा। ये देखिए Muffler की जो लेंथ है वो अभी छोटी है, तो जितनी लेंथ मुझे चाहिए मैं उतनी बना के फिर आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड जितनी लेंथ मुझे Muffler की चाहिए थी मैंने उतनी बना ली है। अब लास्ट में हम क्या करेंगे, तीन चेन लगाएंगे, उल्टा देंगे। अब हम दो डबल क्रोशिया इधर से छोड़ेंगे, दो डबल क्रोशिया इधर से छोड़ेंगे, बीच वाले डबल क्रोशिया पे हम डबल क्रोशिया करेंगे, फिर तीन चेन लगाएंगे, फिर वहीं पे डाल देंगे डबल क्रोशिया, इस टाइप से आएगा। फिर एक चेन लगाएँगे, फिर ये पाँच डबल क्रोशिया है, दो डबल क्रोशिया यहाँ से छोड़ेंगे, दो डबल क्रोशिया यहाँ से छोड़ेंगे, बीच वाले डबल क्रोशिया में हम डबल क्रोशिया, फिर तीन चेन, फिर उसी में डाल देंगे हम डबल क्रोशिया, इस टाइप से। इस टाइप से ये हम सारा करते हुए यहाँ तक आएँगे और यहाँ पे हम बंद कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये रो कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहीं पे बंद कर देंगे। यहाँ पे हम नोट लगाएंगे। उसके लिए हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, मैंने एक छोटी डायरी ली है, आप कुछ भी ले सकते हैं, आप गत्ता भी ले सकते हैं। तो इस पर हम इस तरह से नौ राउंड करेंगे, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। नौ राउंड करने के बाद यहाँ से हम काट देंगे, फिर यहाँ से निकाल लेंगे हम यहाँ से। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से हम इसको काट लेंगे। ये देखिए, ये बराबर काटने हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, ये देखिए यहाँ पे हमने नोट लगानी है, तो हम इस तरह से, जैसे ये होल है, हम इस तरह से डाल के इस तरह से लाएंगे, इसमें से हम इस तरह से इसको नोट लगा लेंगे, इस तरह से, इस तरह से नोट लगा लेंगे। नेक्स्ट होल में जाएंगे, पहले इसको बराबर कर लेंगे। इस तरह से लाएंगे, इस फ्रेंड इस तरह से नोट लग जाएगी। इस तरह से हर होल में हम इस तरह से हम फूमन लगा लेंगे, इस तरह की नोट हम लगा लेंगे, इस साइड भी दूसरी साइड भी। फ्रेंड्स, मैंने ये दोनों साइड, ये और ये दोनों साइड मैंने ये नोट लगा ली है। इस, इसके साथ ही Muffler बनकर तैयार हो गया है, जो देखने में बहुत ही सुंदर है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को दबाना मत भूलिए, ताकि जो मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।